बुलाओगे तो आऊंगा मेहनत से पढ़ोगे तो पास होगे जादा खाओगे तो बीमार पढ़ जाओगे तो दोस्तो इस तरह के सेंटेंस आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं लेकिन अगर दोस्तो आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बिल आइकन को ज़रूर दबाए ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए दोस्तो इस तरह के सेंटेस बनाने के लिए हमें दो स्ट्रक्चर की ज़रूत होती है पहला जो सेंटेस हम बनाएंगे उसमें सबसे पहले हम इफ लगाएंगे उसके बाद में सब्जेक्ट और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एक उब्जेक्ट के बाद इसमें कॉमा लगाना है दूसरे sentence में सबसे पहले subject उसके बाद में will और फिर उसके बाद में verb की first form उसके बाद में object लगाएंगे तो जैसे कि अगर आपको बोलना है कि बुलाओगे तो आओंगा तो आप बोलेंगे If you invite me, I will come If you invite me, I will come तो इसमें देखिए हमने सबसे पहले if लगाया है उसके बाद में subject फिरम ने लगाई है verb की first form और उसी तरीके से कॉमा लगाने के बाद हमने subject उसके बाद में will और फिर उसके बाद में लगाया है verb की first form महनेस से पढ़ोगे तो पास होगे If you study hard, you will pass the examination If you study hard, you will pass the examination अगर मैं दिल्ली आऊँगा तो मैं तुमसे मिलूँगा इसको आप बोलेंगे If I come to Delhi, I will meet you इसको दोस्तों आप negative भी बना सकते हैं अगर आपको बुलना है कि अगर खाओगे नहीं तो बीमार पर जाओगे इसको आप बोलेंगे If you don't eat, you will fall sick If you don't eat, you will fall sick अगर तुम मेहनत नहीं करोगे तो पास नहीं होगे तो आप बोलेंगे If you don't study hard, you will not pass in the examination अगर बारिश नहीं होगी तो मैं आऊँगा इसको आप बोलेंगे If it doesn't rain, I will come अब दोस्तों आज का सवाल अगर मेरा promotion होगा तो मैं सबको party दूँगा अगर मेरा promotion होगा तो मैं सबको party दूँगा इसका जवाब मुझे अंग्रेजी में comment box में लिखके जरूर भेजे और साथ-साथ दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है अगर शुछा कर दोस्तों आज कर दोस्तों झाल झाल झाल